अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिये बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके करनाटक सड़क परिवन ने एक अच्छी पहल की है दरसल दूर दराज में रहने वाले बच्चों को पढ़ाई में दिक्कत ना हो इसके लिए मोबाईल लाइबरेरी बस की शुरुआत की गई है आपको बता दे कि मोबाईल लाइबरेरी बस उत्तर पूर्विक करनाटक सड़क परिवन ने गम द्वारा कल बुर्गी में जिला पंचायत और शिक्षा विभाग के सहयोग से शुरू की गई है बस में मौजूद लाइबरेरी में 4000 किताबें और 100 पत्रिकाय मौजूद हैं और इसका असल उद्देश्य है कि दूर दरास के इलाकों में रहने वाले बच्चों की पड़ाही में मदद की जा सके जिसके तहट उत्तर पूर्विक का नाटक सडक परिवन निगम ने मौबाई लाइबरेरी शुरू की आपको शुराखिश्य है We have started a very novel and innovative, unique mobile library bus, with a collaboration from Jilla, Panchaet, Kalburgyi and education department and library department. The demand and the design is from education department, mainly to reach out to the remote schools and especially in the villages and then hamlets. And the bus body, like we have taken a old body and the construction, everything is done from North Eastern Corporation, Transportation Corporation. बुप्र जिला पंचाइट कलपूरगी घ्र गुरुरुगी।Mॉच. सब्सक्राइब का इधिर प्रावपियराइब।। इपर्स लुम्नेख़ इन इ।बूसों अमालचे डेव लिएक्टर चूछे और अंडूप्टर्णस। and students are also very much actively involving in that process. The main objective of this particular mobile library bus thing is to inculcate a habit of reading and then to take interest in various kinds of books. For more information, visit www.fema.org